Hello everyone and welcome back to guys THE ADHYAPAK। और एक लेटेस्ट अपडेट निकल के आ रहे थे झारखंड के 11 गैर अनुसूचित जिलों से, यानी कि गैर अनुसूचित जिलों में शिक्षक नियुक्ति से लेकर यह अपडेट निकल के आ रही है। और जैसा कि आप सभी को पता है कि झारखंड के 11 गैर अनुसूचित जिलों के अभ्यर्थियों द्वारा नियुक्ति की मांग पर मंत्री के आवास पर घेराव किया गया था। राज्य के गैर अनुसूचित 11 जिले के इतिहास व नागरिक शास्त्र विषय के सैकड़ों सफल अभ्यर्थियों ने मंगलवार को पेयजल व स्वच्छता मंत्री मिथिलेश ठाकुर के आवास पर घेराव किया। अभ्यर्थी गैर अनुसूचित जिलों के हाई स्कूलों में अपनी नियुक्ति की मांग कर रहे थे। अभ्यर्थियों ने सुप्रीम कोर्ट के आदेश के बाद नियुक्ति में विलंब न करने की मांग की है। इस दौरान मिथिलेश ठाकुर ने अभ्यर्थियों को आश्वासन दिया है कि आपको जल्द न्याय मिलेगा। तो इसको हम लोग डिटेल में जानेंगे कि आखिर इस पर बहाली की जाएगी या नहीं की जाएगी, तो आप वीडियो में बने रहेंगे अंत तक। साथ ही मैं आपको बता दूं कि अभ्यर्थियों द्वारा कहा गया कि झारखंड हाई कोर्ट की लार्जर बेंच ने सोनी कुमारी जो केस था इस मामले में दिए गए फैसले से स्पष्ट कर दिया कि गैर अनुसूचित जिलों में नियुक्ति पर किसी प्रकार का रोक नहीं है। पिछले सप्ताह सुप्रीम कोर्ट ने हाई कोर्ट को अभ्यर्थियों के मॉडिफिकेशन पिटीशन पर आदेश पारित करने का निर्देश दिया है। अभ्यर्थियों ने सुप्रीम कोर्ट के आदेश की प्रति सात ज्ञापन सौंपते हुए नियुक्ति की मांग की है। तो इतिहास व नागरिक शास्त्र विषय के अभ्यर्थी ग्यारह गैर अनुसूचित जिलों में कर रहे हैं नियुक्ति की मांग, यानी वह चाह रहे हैं कि हमारे ग्यारह जिलों में नियुक्ति कर दी जाए, जिस पर मंत्री मिथिलेश ठाकुर ने सीएम के समक्ष उनकी मांग रखने का आश्वासन दिया है। तो एक बार बात कर लेते हैं कि ग्यारह जिले की नियुक्ति हो पाएगी या नहीं हो पाएगी। तो इस पर मैं अपना व्यक्तिगत राय दे रहा हूँ, इस पर आपका व्यक्तिगत राय जो भी होगा आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। और जहाँ तक ग्यारह जिले की बात है, सरकार इतनी आसानी से ग्यारह गैर अनुसूचित जिलों की नियुक्ति करके जोखिम नहीं उठाएगी। वजह है ग्यारह और तेरह जिला का जो विज्ञापन है वह एक ही है, तो इस पर सरकार एक जोखिम नहीं उठाना चाहेगी। साथ ही गैर अनुसूचित जिलों के प्रार्थी द्वारा यह पिटीशन में कहा गया था कि विज्ञापन एक ही है, लेकिन हमें आरक्षण का लाभ नहीं मिला है। जो भी आरक्षण का लाभ मिला है वह तेरह जिला का मिला है, इसलिए तेरह जिला का नियुक्ति पर आपको जो भी करना है आप कीजिए, लेकिन ग्यारह जिला का नियुक्ति को क्लियर कर दीजिए। तो ये बात ग्यारह जिले के अभ्यर्थी द्वारा पिटीशन में कहा गया था। और जहाँ तक मुझे लगता है कि विज्ञापन अगर रद्द होगा तो वह चौबीस जिला का ही रद्द हो जाएगा, अन्यथा किसी का नहीं होगा। और जहाँ तक बात है कि ग्यारह जिले की नियुक्ति का, तो मैं बता देता हूँ कि सरकार बिल्कुल यह नियुक्ति अभी नहीं करेगी जब तक तेरह जिला का कोई डिसीजन नहीं लिया जाता है, क्योंकि वह ज़रूर वेट करेगी कि तेरह जिला का क्या डिसीजन आती है। तो मेरा यही मानना था, आपका क्या मानना है आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। साथ ही आज के लिए इतना ही। चैनल में नए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे, क्योंकि इस तरह के जेन्युइन इन्फॉर्मेशन आपको हमारे चैनल से मिलती रहेगी। सो आज के लिए इतना ही। Thanks for watching. मिलते हैं एक नए वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।